MANGALAMINSTITUTE के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत और अभिनंदन है। मैं हूं आशीष कुमार दुबे और आज हम लोग बात करेंगे MOROHOLOGY OF FLOWERING PLANT plant का ये टॉपिक चल रहा है और बड़ी ही एक्सप्लेनेशन के साथ और बड़े ही स्लो मोशन में क्लासेस चल रही हैं। मैं आपको बता दूं कि जितने भी कंटेंट हैं आपके, एक भी कंटेंट आपके एग्जाम ओरिएंटेड हैं, सभी के सभी कोई आपका छूटेगा नहीं। बस बच्चों ध्यान यही रखना है आपको, जो भी हम कराए हैं उस पर आपको, आपको क्या करना है, सिर्फ इस बात का फोकस करना है कि जितने भी कॉन्सेप्ट आपको बताया जा रहा है उन कॉन्सेप्ट्स को आप डेली अपने कॉपी पे लिखते चलिए, रिवाइज करते चलिए और यही चीज़ आपके एग्जाम में आएगा। इससे अलावा कुछ आपके एग्जाम में आने वाला नहीं है। अभी तक मैंने, अ, जो है सारे कंटेंट्स को हमने पढ़ा दिया है, जैसे कि आपका, आपका MOROHOLOGY के अंतर्गत मैंने रूट, स्टेम, लीफ, फ्लावर के बारे में चर्चा कर लिया है। फ्लावर के दो, दो तीन शायद वीडियो हैं, उसको जो लोग ना देखे हों एक बार जरूर जाके देख लीजिएगा। और मैं आपको बता दूं कि, अ, इस वीडियो के बाद बहुत ही जल्द अगले चैप्टर की तरफ चलेंगे तो पूरा का पूरा सिलेबस खत्म होगा। विश्वास बना के रखिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए आगे, ठीक है, और लाइक और कमेंट जरूर बताते चलिए। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि जो भी पॉइंट्स बताएं आपको कंसंट्रेट होके सुनते चलना है, ठीक है ना। यहाँ पे आज का जो विशेष टॉपिक है, आज हम लीफ के बारे में चर्चा करेंगे। लीफ क्या है, लीफ के बाद हमने फ्रूट के बारे में चर्चा करना है, ठीक है ना। फ्रूट का आज टॉपिक है तो हमने लीफ बोल दिया, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रूट के बारे में हम चर्चा कर रहे थे। फ्रूट सर देखिए, फ्रूट क्या है और फ्रूट की ओरिजिन कहाँ से होती है और फ्लावर, फ्लावर के करस्पॉन्ड में इनका जो फ्रूट की ओरिजिन होती है किस तरीके से, उनके टाइप्स क्या हैं, अलग-अलग तरीके के फ्रूट्स भी होते हैं और उनका अलग-अलग प्रकार भी होता है, तो उसको भी हमको रीड करते हुए आगे की तरफ बढ़ना है, ठीक है ना। इसके बाद हम लोग आगे की तरफ चलते हैं। फ्रूट की बात करें तो the fruit is a characteristic feature of flowering plant. मैं आपको बच्चों बता दूं कि FLOWERING PLANT का ये सबसे अच्छा फ्रूट वही देता है जिसके पास फ्लावर प्रोड्यूस होते हैं। मैं आपको बता दूं कि FLOWERING PLANT जो फ्लावर देते हैं वही फ्रूट में कन्वर्ट होता है, क्योंकि आप जानते हैं कि जो फ्लावर देते हैं फ्लावर से ही फ्रूट का निर्माण होता है, तो ये आपको ध्यान रखना है, इनका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है।
It is a matured और राइपेंड ओवरी। ध्यान रखिएगा इनकी डिफिनीशन क्या होती है फ्रूट की, यही आपसे पूछा जाएगा आपके एग्जाम में। क्या पूछा जाएगा कि सर ये मैच्योर और राइपेंड ओवरी होता है, डेवलप्ड आफ्टर फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन के बाद इनका डेवलपमेंट होता है और इसी अवस्था को मैच्योर या राइपेंड ओवरी कहते हैं। ये आपके आसपास जितनी भी चीज़ें आपको दिखाई दे रही हैं सब फ्रूट हैं। ध्यान रखिएगा ये सारी की सारी चीज़ें क्या हैं, फ्रूट के अंतर्गत आती हैं और इस फ्रूट को ही हम लोग लेते हैं। यहाँ पे सारे फ्रूट इंक्लूड हैं, इनका अलग-अलग टाइप क्या है, इनके सब के बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो लगातार ये शाम को, अ, सुबह 10 बजे की क्लास होती है, तो सुबह 10 बजे की क्लास में आपको डेली ये कंटेंट्स आपको मिलता रहेगा, ठीक है ना। खासकर NEET एस्पायरेंट जो बच्चे हैं खासकर उनके लिए है। यहाँ पे सर मैं आपको बता दूं फ्रूट के बारे में दो तरीके के फ्रूट होते हैं, एक होता है ट्रू फ्रूट होता है, दूसरा फॉल्स फ्रूट होता है। ट्रू फ्रूट में तीन चीजें होती है, सिंपल फ्रूट, एग्रीगेट फ्रूट और कंपाउंड फ्रूट। ध्यान रखिएगा सिंपल फ्रूट के अंतर्गत क्या आता है, एक एक समझेंगे और उनके बारे में जानेंगे। सिंपल फ्रूट जो होता है एक तरीके का सिंगल फ्लावर होगा और इस सिंगल फ्लावर में सिनकार्पस गाइनोसियम, गाइनोसियम एक ऐसा जो कि ज्वाइंट कर जाता है, ठीक है ना। तो सिनकार्पस गाइनोसियम पाया जाता है। इसमें दो चीजें होती हैं, एक होता है फ्लेसी फ्रूट और दूसरा होता है ड्राई फ्रूट। फ्लेसी फ्रूट की बात करें तो फ्लेसी फ्रूट ही क्या होता है, फ्लेसी एंड डिफरेंशिएटेड पेरिकार्प पाया जाता है। क्या पाया जाता है, फ्लेसी एंड डिफरेंशिएटेड पेरिकार्प, ठीक है ना। इस बात का आपको ध्यान रखना कि इन, इसमें जो फ्रूट पाए जाते हैं मांसल फ्रूट होते हैं, डिफ्रेंशिएट होते हैं अलग-अलग पार्ट में। इसके बाद हम आगे की तरफ चलते हैं, ड्राई फ्रूट की बात करें। ड्राई फ्रूट कहते हैं ड्राई एंड अनडिफरेंशिएटेड पेरिकार्प। ये देखिएगा दोनों में अंतर है, जो फ्लेसी होगा वो डिफ्रेंशिएट होता है, ठीक है ना, और यहाँ पे जो ड्राई फ्रूट होते हैं ये अनडिफरेंशिएटेड होते हैं। अनडिफरेंशिएटेड मतलब उनका जो पेरिकार्प होता है पूरी तरीके से, जो बाहरी कवर जो पेरिकार्प कहा जाता है ये पूरी तरीके से विभाजित नहीं होता है, ठीक है। इसके बाद दूसरे की तरफ चलते हैं, दूसरा ये तो पहला हो गया, इसके बाद दूसरे की तरफ चलते हैं। दूसरा सर क्या है, aggregate fruit, single flower apocarpous. यहाँ पे क्या होता है, ये गाइनोसियम से पूरी तरीके से ज्वाइंट नहीं होता है, इसी वजह से इसे एपोकार्पस कहा जाता है, ठीक है। तीसरा है कंपाउंड फ्रूट है। तो कंपाउंड फ्रूट, फ्रूट में क्या होता है, इनके साथ जो इन्फ्लोरिस्केंस भी होते हैं वो भी साथ में जुड़े रहते हैं। ये जो फ्रूट के टाइप्स हैं ये तीन थे, कौन-कौन, सिंपल था, एग्रीगेट और कंपाउंड फ्रूट। उम्मीद है बच्चों यहाँ पे आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। और फॉल्स फ्रूट की बात करें तो फॉल्स फ्रूट थोड़ा सा अलग है, ठीक है ना। फॉल्स फ्रूट यहाँ पे इसके बारे में, जब फॉल्स फ्रूट क्या होता है, ये थैलेमस के साथ अटैच होता है, तो इसके बारे में भी आइए चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पे देखना है कि ड्राई फ्रूट में कौन-कौन से और आते हैं, पहले और थोड़ा सा इसको अंदर की तरफ चलते हैं, फिर जो है उसके बाद उसमें चर्चा करेंगे। तो ड्राई फ्रूट मतलब यहाँ पे ये ड्राई होता है और अनडिफरेंशिएटेड पेरिकार्प पाए जाते हैं। यहाँ पे तीन प्रकार के होते हैं, ड्राई डिफिशेंस फ्रूट, और सेकंड जो है ड्राई इंडिसेंस फ्रूट, और थर्ड जो है साइजोकार्पिक फ्रूट होता है। तो ड्राई मतलब सूखा, इनडिसेंस का मतलब अलग तरीके के, और साइजोकार्पिक का मतलब अलग तरीके के फ्रूट होते हैं तीनों। और इन तीनों के बारे में हम एक एक करके आपको सारा एक्सप्लेन करेंगे, तो थोड़ा सा धैर्य बना के रखना है और सारे कंटेंट्स को आपको लेके चलना है और समझते चलना है कि सर किसका क्या मतलब है, ठीक है ना। इसके बाद पार्थेनोकार्पिक फ्रूट क्या होता है, इसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं। पार्थेनोकार्पिक मतलब, पार्थेनो का मतलब होता है सर विदाउट फर्टिलाइजेशन और जिसमें कार्पेल प्रेजेंट हो, ठीक है ना। Fruit is form without fertilization of ovary, ovary के बिना फर्टिलाइजेशन के यहाँ पे फ्रूट का फॉर्मेशन होता है। The process of formation of parthenocarpic fruit is called parthenocarpic कहा जाता है और इसी को बनाना कहते हैं। क्या कहते हैं सर? बनाना, ये केला होता है, ठीक है ना। आपने इसको देखा होगा, ये पार्थेनोकार्पिक फ्रूट होते हैं, विदाउट फर्टिलाइजेशन ऑफ ओवरी के इनका फॉर्मेशन होता है, ठीक है। अगला टॉपिक, अगला topic fruit consist of wall, pericarp and seed. यहाँ पे पेरिकार्प में भी ड्राई are ये फ्लेसी टाइप का होता है। पहले मैं आपको बता दूँ, fruit is for without fertilization of ovary, इसी को फर्टिलाइजेशन, इसी को पार्थेनोकार्पिक कहा जाता है, ये आप जान चुके हैं। और यहाँ पे पेरिकार्प देख लीजिए, फिर आगे की तरफ और अंदर तरफ चले चलेंगे, वहां पे और धीरे धीरे क्लियरिटी आएगी। पेरिकार्प सर क्या होता है ये देख रहे होंगे आप। ये पेरिकार्प, ये जो पोर्शंस होता है पेरिकार्प तीन भाग में डिवाइड होता है, एपिकार्प, मेसोकार्प, एंडोकार्प, ठीक है। और इसके बीच में थोड़ा सा और अंदर की तरफ चलेंगे तो ये बीच वाला जो रीजन आपको दिखाई देगा इसे सीड कहते हैं, ठीक है ना। और ये पार्थेनोकार्पिक जो फ्रूट होता है ये आपने डेफिनेशन आपने इसको देख ही लिया। तो ये देख लीजिएगा कि फ्लेसी पेरिकार्प और ड्राई पेरिकार्प थोड़ा सा दोनों अलग-अलग होते हैं। फ्लेसी पेरिकार्प का मतलब क्या होता है कि इनकी जो पेरिकार्प होते हैं थोड़े से मांसल टाइप के होते हैं, और ड्राई जो पेरिकार्प होता है ये एकदम ठोस होता है, मजबूत होता है, सूखा होता है, ड्राई रहता है, इसमें किसी तरीके का वाटर का इंक्लूडेशन नहीं होता है, ठीक है ना।
ठीक है ना। इसके बाद आगे की तरफ चलते हैं और आगे की तरफ नया पॉइंट है, इफ पेरिकार्प, यदि इनका जो पेरिकार्प होता है थिक होगा और फ्लेशी होंगे, it is differentiated into outer epicarp, middle mesocarp, ठीक है ना, और इनर इंडोकार्प। तीन चीजें हैं। सबसे पहले जो बाहरी वाला है एपिकार्प कहा जाता है, बीच वाले को मीजोकार्प कहा जाता है। मैंगो आपने खाया भी होगा अपने घर में, और इसको देखेंगे कि ये जो ये जो खोल होता है बीज वाला, इसे इंडोकार्प कहा जाता है। हम लोग इंडोकार्प समझते हैं, लेकिन इस फिगर के स-, अगर साथ हम देखें तो एपिकार्प, मीजोकार्प, इंडोकार्प, ठीक है ना, ये अलग-अलग चीज है। अगला टॉपिक है, अगला टॉपिक के पा-, पास चलेंगे और यहाँ पे उन सारे पॉइंट्स के बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है ना। कौन-कौन है यहाँ पे? If the most of the plant fruit develop from ovary, ये फ्रूट जो है डेवलप फ्रॉम ओवरी, ओवरी से क्या करते हैं, फ्रूट पूरी तरीके से डेवलप होता है। Other floral part degenerate and fall off, ठीक है ना। यहाँ पे ऐसे फ्रूट जिसे फॉल्स फ्रूट कहा जाता है, ये आप देखेंगे कि ये फॉल्स फ्रूट के अंतर्गत आता है। तो क्यों? क्योंकि थैलेमस इनके साथ में होता है। थैलेमस मतलब जो फ्लावर का जो नीचे वाला पोर्शंस होता है इसे थैलेमस कहते हैं। मैंने अभी क्लास में अंदर फ्ला-, जब फ्लावर आया था तो वहाँ पे हमने इसके बारे में चर्चा भी किया था कि सिर्फ थैलेमस क्या होता है। Thalamus or pedicel also contribute for fruit formation, ठीक है ना। फ्रूट फॉर्मेशन के लिए अपना कंट्रीब्यूट करते हैं, योगदान देते हैं। तो यहाँ पे फॉल्स फ्रूट आप देख रहे होंगे, ये तीनों के तीनों कैसे हैं सर, फॉल्स फ्रूट के अंतर्गत ही आते हैं। तो इसको थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। इसके बाद थोड़ा सा और आगे की तरफ चलते हैं। यहाँ पे ट्रू फ्रूट की बात करें, डेवलप फ्रॉम फर्टिलाइज ओवरी, ये आपको ध्यान रखना बहुत ही मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे कि जो डेवलप फ्रॉम फर्टिलाइज ओवरी से ये डेवलप होता है। और मैं आपको यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट बात की ओव्यूल्स डेवलप इनटू सीड, जो ओव्यूल्स होते हैं सर ये सीड में बदल, बदल जाते हैं, और ओवरी इनटू फ्रूट, ओवरी किसमें बदल जाता है, ये फ्रूट में बदल जाता है। ये आपको ध्यान रखना है। जब भी सीड में कन्वर्ट होगा, फिर से मैं कह रहा हूँ कि ओव्यूल्स ही कन्वर्ट है। क्यों? क्योंकि ओव्यूल्स सीधे सीधे सीड में कन्वर्ट हो जाता है और जो ओवरी होता है वो फ्रूट में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है ना। यहाँ पे आपको बता दूँ, any part of flower like thalamus or pedicel along with ovary, ठीक है ना। और इसी के फॉल्स फ्रूट का आपने देखा होगा, ये थैलेमस है, ठीक है ना, थैलेमस वाला रीजन। और थैलेमस वाले रीजन ये आप देखेंगे तो ये यहाँ पे आता है, और ये नीचे आएगा और एक बीच में इनका सीड आता है, ठीक है ना। तो इसी वजह से इन्हें क्या कहा जाता है, फॉल्स फ्रूट कहा जाता है। यह एक तरीके का फॉल्स फ्रूट होता है जहां पे थैलेमस भी साथ में लगा रहता है, ठीक है। इसके बाद आगे की तरफ चलते हैं। There is a great variation in nature of pericarp in the fleshy fruit. Fleshy fruit के अंतर्गत यदि देखा जाए तो उनका जो नेचर होता है सर, ये पेरिकार्प का, फ्लेसी फ्रूट में जो पेरिकार्प का जो नेचर होता है अलग-अलग तरीके से होता है। Based on nature of pericarp, ये ट्रू फ्रूट होता है। ट्रू फ्रूट दो तरीके के होते हैं, एक होता है सर फ्लेसी फ्रूट, दूसरा होता है dry fruit. Fleshy fruit pericarp divide होगा एपिकार्प, मीजोकार्प और एंडोकार्प में। ड्राई फ्रूट की बात करें तो ड्राई होगा ये, इनडिविजिबल पेरिकार्प आ जाता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ड्राई जो है सूखा होता है और इनडिविजिबल मतलब ये पूरी तरीके से डिवाइड नहीं होता है। लेकिन जो फ्लेसी होते हैं सर पूरी तरीके से तीन पार्ट में डिवाइड होते हैं, जैसे कि अभी आपने मैंगो में देखा था, एपिकार्प, मेसोकार्प और एंडोकार्प। क्लियर बच्चा, कोई दिक्कत तो नहीं है? एकदम कंसंट्रेट होकर सारी चीजों को देखते चलिए और ये नोट्स बहुत गजब का है, ठीक है ना। Pericarp nature is one of the characteristic used to identify the fleshy fruit into five subtype. जो फ्लेसी फ्रूट होता है सर, इनके भी प्रकार होते हैं। कितने प्रकार के? पांच प्रकार के। कितने? फाइव टाइप्स के होते हैं। पहला सर है ड्रूप की बात है, दूसरा बेरी है, तीसरा हिस्पेरिडियम है, ठीक है, और चौथा आपका पेपो है, और पांचवा आपका पोम है, ठीक है ना। ये पांच प्रकार के होते हैं। इन पांचों के बारे में एक एक करके चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम ड्रूप फ्रूट की बात करेंगे। ड्रूप फ्रूट सर, ये फ्रूट डेवलप फ्रॉम मोनोकार्पेलरी, ध्यान रखिएगा यहाँ पे मोनोकार्पेलरी होता है। यहाँ पे जो कार्पेल्स होते हैं सिंगल होने की वजह से इन्हें monocarpellary superior ovary, superior ovary का मतलब आप जानते होंगे कि ओवरी के पोजीशन थोड़ी सी ऊपर हो जाती है और इसी वजह से इन्हें सुपीरियर ओवरी कहा जाता है, जैसे कि मैंगो और कोकोनट, ठीक है ना। मैंगो में क्या होता है सर, अब आइए चर्चा कर लेते हैं। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि देयर आर वन सीडेड, ये जो होते हैं एक ही बीज वाले होते हैं, तो इसका मतलब मोनोकार्पेलरी का मतलब ये होता है, ये भी आप थोड़ा सा दिमाग में रख लेना है, ठीक है।
इसके बाद mango, pericarp is well differentiated into an outer, ठीक है ना, आउटर जो होता है वो पतला होता है ना। आपने मैंगो खाया होगा तो उसका जो ऊपर वाला जो छिलका होता है उसे एपिकार्प कहा जाता है। और जो मिडिल जो हम खाते हैं, जो ईट करते हैं, वो मिडिल फ्लेसी एडिएबल जो मीजोकार्प वाला कंडीशन होता है, ये मध्य भाग होता है। And inner stony hard endocarp, जो बीज होता है जो जाल वाला होता है, ठीक है ना, उसको इंडोकार्प कहा जाता है। ये थोड़ा सा हार्ड और स्टोनी टाइप का होता है, मजबूत होता है। और यही वाला पोर्शन हम जब पानी में या तालाब में फेंक देते हैं तो वहाँ पे जर्मिनेट करता है। जर्मिनेट करने के बाद ये अपना जर्मिनेट करने के बाद क्या करता है, अपना न्यूट्रिशन पानी से लेके और सॉइल से अटैच होके एक नए पौधे का फॉर्मेशन फिर से कर ले जाता है, ठीक है ना। यहाँ पे आप आगे की तरफ चलते हैं, अगला पोर्शन देख लीजिएगा फिर से एक बार। एपिकार्प, ये आप देखेंगे सबसे ऊपरी खोल, ठीक है। मीजोकार्प की बात करें तो सर ये मीजोकार्प एकदम मध्य वाला पोर्शन, मतलब इनके और इनके बीच का एपिकार्प और इंडोकार्प का जो बीच वाला रीजन है इसे ही मीजोकार्प कहा जाता है ना। और इंडोकार्प ये अंदर वाला पोर्शन जो होता है इसे सर एंडोकार्प कहते हैं, ठीक है ना। Coconut is also a drupe, इसे ड्रूप कहा जाता है। Here the mesocarp is fibrous, यहाँ पे जो मीजोकार्प होता है सिर्फ पूरी तरीके से फाइब्रस होता है, ठीक है ना, इसको ध्यान रखना है। इंडो, इंडोस्पर्म, हम लोग जानते हैं कि कोकोनट का जो अंदर वाला जो पोर्शन होता है इसे इंडोस्पर्म कहा जाता है, ठीक है, यही चीज हम लोग खाते भी हैं। और अगला पॉइंट है बेरी। बेरी जो है अलग, बेरी के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं कि सर बेरी क्या है। यहाँ पे mesocarp and endocarp are fused with to form the pulp and the seed are hard. यहाँ पे थोड़ा सा आपको समझना है कि सर मीजोकार्प और इंडोकार्प, मतलब मीजो मध्य वाला और अंदर वाला पोर्शन एक दूसरे से एकदम पूरी तरीके से अटैच होते हैं और इसी को पल्प कहा जाता है। ध्यान रखिए, ये इंपॉर्टेंट है टर्म कि सर पल्प किसे कहते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप लिख लीजिएगा। एंड द सीड, और यहाँ पे इनके भी बीज आपने चेक किया होगा कि इनका जो बीज पाया जाता है ये थोड़ा सा हार्ड नेचर का पाया जाता है, ठीक है ना। ग्रेप्स का भी सीड होता है, आप लोग छोटी ये इसमें तो नहीं मिलता है, लेकिन जब इनका बड़ा साइज मिलता है तो वहाँ पे आपको दिखाई देंगे, ठीक है ना। तो उसमें भी ये हार्ड टाइप के होते हैं। और ये आपका सर टोमेटो है, ठीक, ठीक है, टोमेटो भी बेरी में ही आता है। तो ये इनका मेसोकार्प और एंडोकार्प वाला पोर्शन एकदम पूरी तरीके से जुड़ा रहता है और इनके जो सीड्स होते हैं थोड़े से हार्ड, आपको आपने कभी फिंगर में लेके दो उंगलियों के बीच में अगर प्रेस करेंगे तो आपको पता चलेगा कि हार्ड है या नहीं, ठीक है ना। तो यहाँ पे उम्मीद है बेरी का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। इसके बाद आगे की तरफ चलते हैं। अगला सर पेपो है। Mesocarp is fleshy and endocarp is smooth. यहाँ पे मेसोकार्प कैसा होता है? फ्लेसी मांसल होता है और एंडोकार्प इज स्मूथ होता है। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, एंडोकार्प स्मूथ और ये मेसोकार्प मांसल। It develop from tricarpellary. Tri का मतलब सर क्या होता है? तीन होता है। कार्पिल का मतलब कार्पिल्स पाए जाते हैं, ठीक है ना। यूनिलॉकुलर, यूनि का मतलब एक होता है, लॉकुलर का मतलब इनके बीच जो सीड के अलावा जितना स्पेस होता है उसे लॉक्यूल्स कहा जाता है। इन्फीरियर, दो चीजें, एक होता है सर सुपीरियर, एक होता है इन्फीरियर। इन्फीरियर का मतलब जो नीचे वाली ओरी पाई जाती है उसे इन्फीरियर ओरी कहा जाता है। एपिकार्प यहाँ पे क्या होता है, थोड़ा सा epicarp is like a rind की आकार का होता है। एपिकार्प मतलब एकदम पतले आकार का होता है। तो यहाँ पे ये कुकुम्बर में पाया जाता है। कुकुम्बर आप देख रहे होंगे, ये इनका बेस्ट एग्जाम्पल है खासकर पेपो को। तो ये तीसरा टाइप था, मैंने तीसरे टाइप के बारे में चर्चा कर लिया है। इसके बाद अगला है Hesperidium. It is characterized by leathery epicarp with many volatile oil glands पाए जाते हैं और पेपरी मेसोकार्प होता है। एंडोकार्प वाल बियर करता है जूसी हेयर। ये क्या होते हैं आप देखने होंगे कि आपने जो सिट्रस फ्रूट जितने भी होते हैं सबके अंदर वाला ये जो रीजन होता है यहाँ पे जूस पाया जाता है। क्या पाया जाता है सर? जूस निकलता है, ठीक है ना। Hesperidium develop from a multicarpellary syncarpous ovary. Hesperidium develop from a multicarpellary syncarpous multilocular या सुपीरियर ओवरी इन्हें कहा जाता है। तो ये आपको थोड़ा सा सर ध्यान रखना पड़ेगा, ये सिट्रस फ्रूट के ही अंतर्गत आएगा, ठीक है ना। इसके बाद मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे अगला जो कॉन्सेप्ट्स है इनके कुछ क्वेश्चंस है छोटे-छोटे, उन क्वेश्चंस के बारे में चर्चा कर लेते हैं। Fertilize ovary is called. Fertilize ovary को हम क्या कहते हैं? फ्रूट कहते हैं। क्या कहते हैं सर? फ्रूट कहते हैं, या मैच्योर या राइपेंड ओवरी भी लिखा लिखा जा सकता है। और डेवलप फ्रॉम आफ्टर फर्टिलाइजेशन, ठीक है ना, ये ध्यान रखना है। और इसके बाद अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। अगला पॉइंट है parthenocarpic fruit is form without fertilization of ovary. Ovary की बिना किसी फर्टिलाइजेशन के यहाँ पे फ्रूट का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है।
अगला है example of parthenocarpic fruit is, क्या है सर? बनाना। बनाना के बारे में आप जानते होंगे कि पार्थेनोकार्पिक फ्रूट बनाना, ये आपका पार्थेनोकार्पिक फ्रूट होता है, तो इसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। ये छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं, आपको छोटी-छोटी चीज़ें आपको आगे की तरफ ले जाएंगी। मुझे इस बात का भरोसा है कि जो बच्चे फर्स्ट टाइम तैयारी कर रहे हैं वो ज़रूर वीडियो को देखें, ठीक है ना। A pericarp is thick and fleshy, fruit is generally differentiated into three part में ये डिफ्रेंशिएट होते हैं। एक होता है एपिकार्प, मीजोकार्प, इंडोकार्प। मैंने इसके बारे में आपको बता लिया, तो फर्स्ट वाला रीजन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद false fruit are formed by the thalamus और pedicels also contribute for fruit formation, और इस तरीके के फ्रूट को फॉल्स फ्रूट कहा जाता है। फॉल्स फ्रूट में कौन-कौन सी चीज़ें अटैच होती हैं, मैंने आपको बताया था कि सर थैलेमस के साथ साथ में पेडिसिल भी होता है। अगला question, example of drupe fruit की बात करें तो मैंगो एंड कोकोनट, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि आज का इतना ही कर रहे हैं और कल हम ड्राई फ्रूट के बारे में चर्चा करेंगे, क्योंकि बोर नहीं होना है, धीरे-धीरे सीखते रहना है। और इस वीडियो को हम कल लेके आएंगे आपके सामने। फटाफट चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, ठीक है ना। तो बच्चों बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए और खूब जिम्मेदारी से पढ़ते रहिए, ठीक है ना। चलिए बाय।